Hello students, myself Shyam Manohar Pandey, PGT Physical Education from JP Education Academy, Gursaiganj. Welcome to my class. Now today's topic is planning in sports. First chapter है। तो बच्चों आज हम लोग class twelfth physical education start करने वाले हैं। Physical Education हम लोग डायरेक्ट नोट से ही पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर हम लोगों का है planning in sports. Basically हम लोगों को प्लानिंग ही पढ़ना है कि एक टूर्नामेंट के पीछे किन किन लोगों का हाथ होता है और कैसे कैसे ऑर्गेनाइज होता है। ये नोट्स मैंने कुछ बनाए हुए हैं और बाकी मैं आपको समझाता जाऊंगा। तो आज हम लोग Physical Education का जो पहला चैप्टर है planning in sports, आज इसको स्टार्ट करेंगे। अ, पहले तो हमें जानना होगा प्लानिंग क्या है। स्पोर्ट तो हम सब जानते हैं क्या है। जब किसी भी काम को हमें करना होता है तो उसके लिए हम प्लान बनाते हैं और फिर करते हैं। लेकिन अगर डेफिनेशन आता है तो क्या लिखेंगे? तो प्लानिंग एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है किसी चीज़ को एडवांस में सोचने का। मतलब अगर आपको अगर कुछ करना है तो आप पहले से ही उसके बारे में सोचेंगे, एक गोल सेट करेंगे कि हाँ हम अगर इसको ऐसे करेंगे तो हम लोगों को ये काम आसानी से हो जाएगा। तो प्लानिंग एक स्ट्रेटजी है, अ, किसी भी प्रोसेस को करने का और पहले से तैयारी करने का। प्लानिंग किसी भी काम को करने का एक वो सिस्टमाइज तरीका है जिससे हम बहुत से बेनिफिट मिलते हैं। जैसे हम एग्जाम से पहले पूरा शेड्यूल बनाते हैं कि कैसे हमें क्या पढ़ना है ताकि आपको उसके पूरे बेनिफिट मिल सके। या फिर, अ, हम इसका उदाहरण हमारे फ्यूचर को लेकर भी कह सकते हैं कि हमें क्या बनना है, तो उसके हिसाब से अपने सब्जेक्ट का चुनाव करना और स्टेप बाय स्टेप लक्ष्य की प्राप्ति करना। लेकिन हम यहाँ स्पोर्ट्स में प्लानिंग की बात कर रहे हैं, तो अगर डेफिनेशन आती है meaning and objective of planning, तो क्या लिखना है देखिएगा। Planning is a process of setting objectives and deciding how to accomplish them. Planning in sports is required because there is a definite time frame for achieving the objectives and the result are also known very clearly in definite terms. मतलब अगर हम, अ, इसको आपको हिंदी में समझाएं तो हम कह सकते हैं कि अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अपने कार्य को इस प्रकार स्थापित करके करना जिससे अपने उद्देश्य की प्राप्ति हो सके, यही प्लानिंग है। प्लानिंग को योजना बोलते हैं हिंदी में। निश्चित शर्तों और साफ सुथरे परिणाम तथा, अ, निश्चित समय सीमा, ये ये डेफिनेट टाइम फ्रेम का मतलब होता है निश्चित समय सीमा। तो फिर से एक बार, निश्चित शर्तों और साफ सुथरे परिणाम तथा निश्चित समय सीमा में उद्देश्य की प्राप्ति के लिए प्लानिंग स्पोर्ट्स में बहुत ज़रूरी है। एक बार पूरा मैं फिर से आपको हिंदी में बताता हूँ। अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अपने काम को इस प्रकार स्थापित करके करना जिससे हमारा का, हमारे कार्य की प्राप्ति पूर्णतः संभव हो सके, यही प्लानिंग है। निश्चित शर्तों और साफ सुथरे परिणाम तथा निश्चित समय सीमा में उद्देश्य की प्राप्ति के लिए प्लानिंग स्पोर्ट्स में बहुत ज़रूरी है। अब इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, of objectives of planning are given below. क्या है ये आप देख रहे हैं। फर्स्ट है टाइमली अचीवमेंट ऑफ टारगेट्स, समय के साथ अपने टारगेट को अचीव करना। Number two, improving the percentage of success, सफलता के प्रतिशत में सुधार लाना। नंबर तीन, finding out the cases of failure, विफलता के मामले का पता लगाना। Number four, deciding the appropriate time duration of a programme, किसी कार्यक्रम की उचित समय सीमा अवधि तय करना, मतलब कि इतने ड्यूरेशन में इस कार्य को हमें कंप्लीट करना है, एक टाइम फिक्स करना, उचित समय अवधि फिक्स करना। नंबर पाँच है distribution of work according to the ability of the people involved, मतलब कार्य में शामिल व्यक्तियों को उनकी क्षमता के अनुसार कार्य का वितरण करना। स्पोर्ट्स होते हैं तो उसमें बहुत सा मैनेजमेंट देखना होता है, जैसे ग्राउंड मैनेजमेंट को देखना होता है, इक्विपमेंट का रख रखाव देखना होता है, मीडिया को देखना होता है, टीम के रुकने और खाने की व्यवस्थाओं को देखना होता है, उसी से रिलेटेड पॉइंट है। Number six point is remaining within the budget will achieving the required targets, मतलब अपने आवश्यक लक्ष्यों को प्राप्त करते हुए बजट के भीतर कार्य करना, पैसे का दुरुपयोग ना करना, लिमिटेड जो पैसा है उस उसी के अंदर ही अपने कार्य को पूर्ण करना। तो बच्चों ये हमारा आज का पहला टॉपिक था, meaning meaning and objective of planning. अब कल uh, किसी दूसरे नेक्स्ट टॉपिक, इसी के नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम आपके साथ दोबारा मिलेंगे। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग प्लानिंग प्लानिंग के अंतर्गत कमेटीज और उनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में पढ़ेंगे। Okay, thank you.